जय मसीह की दोस्तों, आज के स्वर्गीय मन्ना का भाग हमने लिया है फिलिप्पियों की पत्री, उसका चौथा अध्याय और उसका तेरहवां वचन। वचन कहता है, जो मुझे सामर्थ्य प्रदान करता है उसके द्वारा मैं सब कुछ कर सकता हूं। धन्यवाद पिता परमेश्वर इस वचन के लिए, धन्यवाद। वचन कहता है कि उसके सामर्थ्य के द्वारा, उसकी उपस्थिति के द्वारा, उसके नाम के द्वारा मैं सब कुछ कर सकता हूं। दोस्तों, मैं पहले जब मसीह में नहीं था तो अपने आप को हारा हुआ महसूस करता था, अपने आप को असफल महसूस करता था, मैं डरता था, मैं घबराता था। लेकिन आज मुझे परमेश्वर बताता है कि वो सामर्थ, वो जीवित सामर्थ, वो परमेश्वर का सामर्थ, वो यीशु मसीह का सामर्थ मेरे अंदर है और उस सामर्थ के द्वारा मैं सब कुछ कर सकता हूं। मैं जिन परिस्थितियों से डरता था, आज वो परिस्थितियां मेरे अधीन हैं, आज वो बातें मेरे अधीन हैं, आज वो शैतान मेरे अधीन है। मुझे परिस्थितियों के अधीन नहीं रहना है, परिस्थितियां मेरे अधीन है और मैं उनको हुक्म देता हूं उस सामर्थ्य के द्वारा कि वो मेरे जीवन को ना चलाएं, क्योंकि मेरे जीवन को चलाने वाला मेरा यीशु मेरे साथ है, मेरे जीवन को चलाने वाला मेरा प्रभु मेरे साथ है। इसलिए पहला यूहन्ना 4:17 में परमेश्वर ने कहा है, वचन कहता है कि जैसा वो स्वर्ग में है वैसा हम धरती पर हैं। दोस्तों, मैं अद्भुत उत्साह महसूस करता हूं इस वचन को सुनते हुए, मैं अद्भुत प्रेम महसूस करता हूं परमेश्वर का इस वचन को सुनते हुए। यही तो प्रेम है, यही तो प्रेम है, इसी से तो प्रेम सिद्ध होता है कि उसने हमें वो अधिकार दिया है कि जो जैसा वो इस समय स्वर्ग में है वैसा ही हम हैं। इसलिए पौलुस नबी हमारे लिए फिलिप्पियों की पत्री में प्रार्थना करता है, पहला अध्याय उसका एक उसका नौवां वचन, वो कहता है कि मैं प्रार्थना करता हूं कि तुम्हारा प्रेम सच्चे ज्ञान और पूर्ण समझ सहित निरंतर बढ़ता जाए। वो चाहता है कि हमारा प्रेम यूं ही ना रहे, हमारे प्रेम का आधार उसका ज्ञान है, हमारे प्रेम का आधार उसकी समझ है जो सामर्थ्य के द्वारा हमें देता है। इसलिए हम अपने में सक्षम हैं, हम कोई भी काम कर सकते हैं, हमारे अंदर कोई भी दुविधा नहीं है, हमारे अंदर डर की आत्मा नहीं है, हमारे अंदर उत्साह की, हमारे अंदर उस परमेश्वर की आत्मा है जो तूफानों को डांटता है, जो लहरों को निकालता है, जो मुसीबतों को अपने जीवन से हटाता है। हमारे पास वो आत्मा है, हमारे पास वो शक्ति, हमारे पास वो सामर्थ्य है। इसलिए जैसा वो करता था वैसा आज हम भी कर सकते हैं। हालेलुया। धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरे इन वचनों के लिए, धन्यवाद पिता परमेश्वर तेरी उपस्थिति के लिए। बुद्धि तू देता है, ज्ञान तू देता है, समझ तू देता है, इसलिए कोई भी चीज़ हमारे लिए असंभव नहीं है। हमारे जीवन में हर चीज़ संभव है उस सामर्थ्य के द्वारा जो परमेश्वर का हमारे अंदर है। इसीलिए मुझे याद है एक छोटी सी एक माँ जब अपने छह बच-, छह महीने के बच्चे को चलने के लिए कहती है, वो जानती है कि मेरा बच्चा चल सकता है, वो जानती है कि मेरे बच्चे के अंदर वो शक्ति परमेश्वर ने दी है कि वो चल सकता है, इसलिए उस बच्चे को आदेश देती है कि तू चल।
चल मेरे बच्चे, उसको खड़ा कर देती है। बच्चा गिरता है तो भी वो खड़ा कर देती है कि नहीं, वो जानती है कि वो शक्ति मेरे छह महीने के बच्चे में है कि वो चल सकता है। परमेश्वर जानता है कि वो बच्चा, वो शक्ति हमारे अंदर है। परमेश्वर ने 2000 साल पहले वो सामर्थ्य हमें दिया है कि हम उसके नाम से सब कुछ कर सकते हैं। दुनिया में कुछ भी ऐसा नहीं है जो हमारे लिए असंभव है मेरे भाई, मेरे दोस्तों, मेरी बहनों। इसलिए हम डरे नहीं, हम घबराए नहीं, हम शैतान की आवाज ना सुने, हम परमेश्वर के सामर्थ्य को महसूस करें हर पल, और हम उसके नाम को लेकर, उसकी शक्ति को लेकर दिन में बाहर निकले, बाहर निकले और धन्यवाद देते हुए परमेश्वर का आशीष दुनिया तक पहुंचाएं। आइए हम प्रार्थना करते हैं। धन्यवाद पिता परमेश्वर, आज का दिन अद्भुत है परमेश्वर, क्योंकि तेरा नाम अद्भुत है परमेश्वर। तू हमसे इतना प्यारा करता है कि तूने अपना सामर्थ हमारे अंदर उड़ेल दिया है, और वो सामर्थ, उस सामर्थ के द्वारा हम सब कुछ कर सकते हैं। तेरी उपस्थिति का आशीष हमारे साथ है, तेरी उपस्थिति का अभिषेक हमारे साथ है, तेरी सच्चाई हमारे साथ है, तेरा जीवन, तेरी ज्योति हमारे साथ है। हर सुनने वाले भाई बहन के लिए आशीष और सुख और चंगाई मांगता हूँ। डर की दुष्ट आत्मा को यीशु मसीह के नाम से इनके जीवन से निकालता हूँ, ताकि हमारे अंदर आनंद की आत्मा हमेशा रहे, सच्चाई की आत्मा हमेशा रहे। यीशु मसीह के नाम से।